बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel meals with Javeria. तो आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ मज़ेदार काले चने, बहुत ही इजी और झटपट तरीके से। तो चलिए चलकर देखते हैं कि मैं इन्हें किस स्टाइल से बनाती हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरा स्टाइल आपको पसंद आएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिए हैं काले चने आधा किलो। इन्हें मैंने रात को अच्छे तरीके से धोकर भिगो दिया था और सुबह को मैंने इन्हें 1/4 टीस्पून सोडा और 1 टीस्पून नमक डालकर इन्हें अच्छे तरीके से उबाल लिया है। जिस पानी में मैंने इन्हें उबाला था, मैं इसी पानी को ग्रेवी बनाने के लिए यूज़ करूँगी। प्याज मैंने लिए हैं 2 अदद बड़े साइज़ के, ऑयल 1 कप, टमाटर 2 से 3 अदद, गरम मसाला हाफ टी स्पून, हल्दी 1 चुटकी, लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, लहसुन अदरक का पेस्ट 1 टेबल स्पून, नमक 1 टीस्पून। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने अपनी कढ़ाई ले ली है, गैस को ऑन कर दिया है और इसमें ऑयल ऐड कर दिया है। साथ ही अब मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर दूंगी और इसे अच्छे तरीके से 1 से 2 मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। जैसे ही लहसुन अदरक का पेस्ट फ्राई होगा, मैं इसमें ये पेस्ट ऐड कर दूँगी। मैंने प्याज, टमाटर और तमाम मसाले डालकर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिए हैं। ये बहुत ही ईजी और क्विक रेसिपी है। आप भी इसे इस तरीके से ग्राइंड कर लेंगे तो ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएंगे। अब मैं इसका अच्छा सा मसाला भून लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला भून गया है और देखिए कितना अच्छा और दानेदार बनकर तैयार हुआ है। और हाँ फ्रेंड्स, हमने गरम मसाला डालकर इसे ग्राइंड नहीं किया, सिर्फ गरम मसाले को बचा लिया है। अब इस स्टेज पर मैं इसमें ये पानी और चने ऐड कर दूँगी और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके 5 से 7 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये एक जान हो जाए। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी दबा दें। शुक्रिया। अब इस स्टेज पर हम इसमें ये गरम मसाला ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स करके 1 से 2 मिनट के लिए पका लेंगे। ये बहुत अच्छे तरीके से गले हुए हैं, इन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। गरम मसाला मिक्स हो गया है। अब हम इसे ढककर 5 मिनट के लिए धीमी आंच पर रख देंगे, दम वाली आंच पर, ताकि घी उतर आए। और ये देखिए फ्रेंड्स, घी इसका ऊपर आ गया है और ये बिल्कुल बनकर रेडी हो गए हैं। आप इसकी लुक देखिए और इसका टेक्सचर देखिए। जो लोग चने ज़्यादा शोरबे वाले पसंद करते हैं वो इसमें ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं। फिर उसके लिए आपको इसमें थोड़ा नमक भी ज़्यादा ऐड करना होगा। चलिए अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चने हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। अल्लाह ताला ने चनों में बहुत ताकत रखी है। तकरीबन सभी लोगों को 15 दिन में एक दफ़ा ज़रूर पकाने चाहिए और खाने चाहिए। आप चाहें तो इसे चम्मच से भी खा सकते हैं, रोटी से भी और चावलों के साथ भी ये बहुत मज़े के लगते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। फिर मिलूँगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।